Hello intelligence, welcome to my YouTube channel. बेटा हम chapter Probability कर रहे हैं, ओके, जिसमें हम लास्ट लेक्चर में Probability की इंट्रोडक्शन कर चुके हैं। Today we will start with the first and the single exercise of probability. Okay, so it is exercise 14.1 according to the new book and it will be exercise 15.1 according to old book. Okay, तो वो आप देख लेना जो भी आपके पास बुक है, ठीक है। तो हम डील कर रहे हैं 23-24 सेशन के लिए। ओके, तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है बेटा, एक एक ब्लैंक देखना बड़ी इंपॉर्टेंट है, सारे आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे और ये एक्चुअली एमसीक्यूज में आते हैं। Probability of an event E plus probability of an event not E equals to, बेटा ये आपको इंट्रोडक्शन में ही बताया था कि एक आपका इवेंट ई होता है और दूसरा है ई बार, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं नॉट ई। दोनों की Probability को प्लस करेंगे तो सम हमेशा वन आता है। So your answer will be one. Okay, now the second one is the probability of an event that can not happen, जो बिल्कुल नहीं हो सकता, ठीक है, that can not happen is zero. ऐसा अब Probability का मतलब क्या होता है बेटा, आपको बताया था Probability का मतलब होता है अंदाज़ा, ठीक है, कि कुछ परसेंट चांसेस हैं, कितने परसेंट चांसेस है वो काम होने के, और वो काम अगर हो ही नहीं सकता, पता ही है, तो फिर उसके चांस क्या हो गए, ज़ीरो हो गए ना, उसके चांस क्या हुए, zero percent. So the probability will be zero. Okay, and the event is called, अब जो चीज़ हो ही नहीं सकती फिर उसको क्या बोलते हैं, इम्पॉसिबल। बात को समझे, that event is called impossible event, समझ गए। तो ऐसा इवेंट जो कभी हो ही नहीं सकता, मतलब उसके ज़ीरो परसेंट चांसेस हैं, तो उसकी Probability ज़ीरो हो गई। अब जो चीज़ हो ही नहीं सकती that is called impossible, ठीक है। Similarly the third one is the probability of an event that is certain. Certain का मतलब है श्योर, मतलब श्योर है कि वो चीज़ होके ही रहेगी, जो मर्जी हो जाए, which is sure to happen. तो जिसकी Probability पता ये होगी होगी तो वो हंड्रेड परसेंट होगी ना, तो हंड्रेड परसेंट मीन्स वन। ये सब कुछ आपको इंट्रोडक्शन में बताया हुआ है। So that event is called sure event. तो उस इवेंट को क्या कहते हैं बेटा, श्योर इवेंट कहते हैं, जिसकी श्योरिटी है कि वो होके ही रहेगा। Okay, now the fourth one is the sum of probabilities of all elementary events is one. ठीक है, ऑल एलिमेंट्री इवेंट्स मतलब ऑल पॉसिबल आउटकम्स, ठीक है, मतलब जितनी भी पॉसिबल आउटकम्स हैं सबकी Probability को प्लस करेंगे तो आंसर कितना आता है, वन आता है। एक छोटी सी एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कॉइन टॉस करते हैं, ठीक है, कॉइन में दो ही चीज़ें आती हैं, हेड और टेल, आपको इंट्रोडक्शन में बताया था। ओके, तो हेड आने की Probability क्या होती है, वन बाई टू, और टेल आने की Probability भी क्या है, वन बाई टू। दो ही आउटकम्स थी, दोनों की Probability को प्लस करेंगे तो देखो आंसर कितना आ रहा है, वन आ रहा है ना।
समझे? तो sum of probabilities of all elementary event का मतलब सारी पॉसिबल आउटकम्स, उनकी प्रोबेबिलिटीज़ का सम क्या होता है, always one. Okay, now coming to the last blank, the probability of an event is greater than और equal to and less than और इक्वल टू। बेटा ये आपको बताया था कि जो probability है वो हमेशा ज़ीरो से वन के बीच में रहती है, मतलब हमेशा ज़ीरो से बड़ी होती है तो ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो, और हमेशा वन से छोटी होती है, सो लेस देन और इक्वल टू वन। ठीक है, ज़रूर देखना बेटा, बहुत चीज़ें आपको क्लियर होंगी, बहुत मतलब बहुत चीज़ें क्लियर होंगी। छोटे छोटे पॉइंट्स डिस्कस करे हैं मैंने वहाँ पे। देखो the second question is which of the following experiments are equally likely outcomes. Equally likely का मतलब क्या होता है, जिनकी probability सेम है। जैसे अभी हमने हेड और टेल करा, ठीक है, तो हेड आने की probability क्या वन बाई टू, और जो अपना टेल था टेल आने की probability भी क्या वन बाई टू, तो ये दोनों क्या हो गए इक्वली लाइकली। ठीक है, तो इक्वली लाइकली आउटकम्स क्या होगी, जिनकी probability सेम होती है। अब देखो the first part is a driver attempts to start a car, the car starts और डजेंट स्टार्ट। ठीक है, उसने बोला एक ड्राइवर है, उसने अटैम्प्ट करा कार स्टार्ट करने की, तो कार स्टार्ट होगी या कार स्टार्ट नहीं होगी। अब देखो बेटा, एक नज़र में तो ये ऐसा ही लगता है कि ये इक्वली लाइकली होंगी क्योंकि दोनों की probability फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, या तो होगी या नहीं होगी। बट probability के अलावा बेटा यहाँ पर और भी चीज़ें मैटर करती हैं, जैसे कि हम आपको बोलें कि कार की कंडीशन क्या है, ठीक है, कार नई है पुरानी है, ठीक है, जो ड्राइवर है उसको गाड़ी चलानी आती भी है कि नहीं है, बहुत सारी और भी बड़ी चीज़ें होती हैं कार में, पेट्रोल, बैटरी, ये वो बहुत सारी चीज़ें। तो जिसकी वजह से मान लो अगर कार की कंडीशन अच्छी नहीं है, ठीक है, तो probability क्या है, फिफ्टी फिफ्टी तो नहीं है, तो फिर उसके ना स्टार्ट होने की probability ज़्यादा होगी ना, जबकि स्टार्ट होने की probability कम होगी। अगर नई गाड़ी है बिल्कुल अच्छी कंडीशन में है तो उसकी स्टार्ट होने की probability ज़्यादा है, नोट स्टार्ट होने की probability कम है। तो ये इक्वली लाइकली तो नहीं है ना, इसने ये चीज़ें यहाँ पे बताई नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, इक्वली लाइकली नहीं रहेगा। The second part is a player attempts to shoot a basketball, he she shoots और मिसेज द बॉल। अब बेटा यहाँ पे भी दो ही चीज़ें होगी भी, बास्केटबॉल को बास्केट में डालना है, है ना, बास्केटबॉल की गेम होती है, तो या तो वो मिस कर देगा या डाल देगा, ठीक है। तो देखने में यही लगता है कि ओके ना, फुली लाइकली है, बट एक्चुअल में नहीं है, बिकॉज इसमें भी कई चीज़ें मैटर करती हैं। जैसे कि वो अगर बास्केटबॉल दे दिया, वो कोई छोटा बच्चा है, ठीक है, या कोई एडल्ट है, तो ये सब। हाँ, तो स्टूडेंट्स वो वीडियो बीच में बंद हो गई थी, तो क्योंकि मेमोरी फुल हो गई थी <laughs> तो मुझे पता नहीं चला, तो मैं ऐसे वीडियो बनाता रहा। इस क्वेश्चन को दोबारा डिस्कस कर लेते हैं।
ठीक है। देखो सेकंड पार्ट डिस्कस कर रहे थे ना कि एक प्लेयर है बास्केटबॉल का, या तो वो शूट करेगा या वो मिस करेगा। अब बेटा यहाँ पे उसने मेंशन नहीं करा था कि वो चाइल्ड है या एडल्ट है या क्या है। तो अगर वो एक अडल्ट अच्छा खासा प्लेयर है, बेस्ट प्लेयर है, तो वो तो फिर फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस नहीं है ना, ज़्यादा चांसेस है कि वो काम कर देगा। लेकिन अगर कोई अडल्ट प्लेयर नहीं है, छोटा बच्चा है या कोई नया नया प्लेयर है, तो बहुत कम चांसेस है कि वो करेगा। ओके, तो ये क्या है, इक्वली लाइकली नहीं बना। थर्ड और फोर्थ देखते हैं। A trial is made to answer a true false question, the answer is right और रॉन्ग। अब देखो बेटा दो को, अ, मतलब एक आपका ट्रू फॉल्स क्वेश्चन है, उसकी दो ही पॉसिबिलिटीज़ होंगी, या तो वो ठीक होगा या गलत होगा, कोई तीसरी पॉसिबिलिटी तो है नहीं। तो ये तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस है ना, तो ये इक्वली लाइकली बन गया। फोर्थ में क्या है, a baby is born, it is a boy और अ गर्ल। मतलब एक बेबी बोर्न हुआ है, ठीक है, बेबी वो बाबू सोना वाला नहीं है, बच्चे की बात हो रही है। एक बेबी बोर्न हुआ है, it is a boy और अ गर्ल, या तो वो बॉय होगा या गर्ल होगा, ठीक है भाई, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस है। ओके, अब ये थर्ड जेंडर गिनने ना बैठ जाना यहाँ पे, वो ऑप्शन में नहीं है, दो ऑप्शन हैं तो ठीक है भाई, बॉय होगा या गर्ल होगा, ठीक है। नाउ थर्ड क्वेश्चन देखते हैं कि why is tossing a coin considered to be fair way of deciding which team should get the ball at the beginning of the football. अब देखो बेटा, ये जो सेकंड क्वेश्चन था और ये जो थर्ड क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आते हैं, ये बस आपके थोड़े से कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन में क्या है कि why is tossing a coin considered to be a fair way of deciding which team should get the ball at the beginning of a football game. वो कह रहे हैं एक फुटबॉल गेम हो रही है तो ठीक है, हम टॉस करके, फुटबॉल गेम है, क्रिकेट गेम आप खेलते हो ना, तो टॉस करके डिसाइड होता है ना, ठीक है, टॉस करके डिसाइड होगा कौन गेम की शुरुआत करेगी। तो उसने बोला कि हम कॉइन टॉस करने को ही फेयर प्ले क्यों मानते हैं, ठीक है, क्योंकि बेटा जो कॉइन होता है, कॉइन में बिल्कुल फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस होते हैं, ऊपर भी बोला था, बिल्कुल फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस होते हैं, तो उसमें कोई बायसनेस नहीं होती, इस वजह से कॉइन टॉस करना सबसे बेस्ट मेथड माना गया, ठीक है। अब चलते हैं अपने कुछ खास क्वेश्चंस की तरफ जो मेन एग्जाम में आते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन है, आज हम दस क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, आज हम दस क्वेश्चन करेंगे, फिर हम जाएंगे आगे। चलिए ये फोर्थ क्वेश्चन देखो, फोर्थ में कह रहा है कि which of the following can not, इसको ध्यान देना है, can not be the probability of an event, इनमें से कौन किसी इवेंट की Probability नहीं हो सकता, ठीक है। अब बेटा आपको क्या बताया था मैंने कि जो Probability है, हमने अभी एमसीक्यू सॉरी, अ, ब्लैंक्स में भी करा था कि जो Probability है वो हमेशा जीरो से बड़ी होती है, वन से छोटी होती है, यानी कि Probability नेगेटिव बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, ओके। और जो अपनी Probability है वो ग्रेटर देन वन, ये दोनों चीज़ें ही पॉसिबल नहीं है, ठीक है। और आपको ये भी बताया था इंट्रोडक्शन में मैंने कि जीरो से वन के बीच में, जीरो से वन के बीच में ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट सब कुछ कंसीडर हो जाता है, ठीक है। ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट सब ज़ीरो से वन के बीच में आता है। तो अब टू बाई थ्री देख लो, two by three less than one है, ऑब्वियसली बेटा न्यूमिनेटर बड़ा है डिनोमिनेटर छोटा है, तो it will be less than one ना, हाँ तो ये तो हो सकता है। नेगेटिव, वही बात आ गई, अब Probability नेगेटिव पॉसिबल नहीं है, ठीक है, तो ये वाला नेगेटिव वाला पॉसिबल नहीं है। तो फिफ्टीन परसेंट है तो अगेन देखो ज़ीरो से हंड्रेड के बीच में है, ये भी पॉसिबल है। ज़ीरो पॉइंट सेवन की बात करें वो भी ज़ीरो से वन के बीच है, तो ये भी पॉसिबल है। उसने क्या बोला था, कैन नॉट, तो हमारा सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। बात को समझे, ये भी ज़ीरो से वन के बीच में है, ये भी ज़ीरो से वन के बीच में है, तो दोनों पॉसिबल है। फिफ्टीन परसेंट भी ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट के बीच में है, तो ये भी पॉसिबल है। यहाँ पे नेगेटिव आ गया, probability can not be negative, तो ये पॉसिबल नहीं है। Okay, now the fifth question is, if probability of E is point zero five, what is the probability of not E. बेटा अभी तो हम ये ब्लैंक्स में भी करके हटे हैं, फर्स्ट ब्लैंक थी आपकी कि आपके पास अगर एक इवेंट ई है और एक इवेंट क्या है नॉट ई, अगर हम इन दोनों की प्रोबेबिलिटीज़ को कर देंगे प्लस, तो आंसर क्या आएगा वन, जिसमें से ई की probability is given to be zero point zero five and we are asked to find the probability of not E, तो बस ये पॉइंट ज़ीरो फाइव नेगेटिव हो जाएगा, तो हमारा आंसर आ गया। So probability of not E will be one minus zero point zero five. तो जो नॉट ई है उसकी Probability क्या आ गई बेटा, अब देखो माइनस करना तो आता है ना, आई होप सो, नहीं है तो देख लो, वन में से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव ये माइनस करना है अपने को, ठीक है, तो ten minus five is five, यहाँ पे नाइन बचा, ओके दिस इज़ नाइन और ये ज़ीरो, तो zero point nine five is our answer. Okay चलो अब बढ़ते हैं आगे, question zero point nine five. The sixth one is a bag contains lemon flavoured, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है बेटा। A bag contains lemon flavoured candies only, उसके पास ओनली का मतलब सिर्फ, है ना, सिर्फ लेमन फ्लेवर की कैंडीज हैं उसके पास। Malini takes out one candy without looking into the bag, तो ठीक है ये बैग है, बैग में लेमन फ्लेवर्ड कैंडी है, उसने एक कैंडी उठा ली। Okay, what is the probability that she takes out an orange flavoured candy, मतलब तो Probability बताओ कि उसने एक ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी उठाई है। बेटा आप ध्यान दो, उसने क्या बोला है कि बैग में सिर्फ लेमन फ्लेवर्ड कैंडीज हैं ओनली, तो ऑरेंज कैंडी कहाँ से निकल आएगी, ठीक है ना, उसमें सिर्फ लेमन फ्लेवर्ड कैंडीज है तो ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी तो आ ही नहीं सकती, ठीक है। तो ये इवेंट क्या है, इम्पॉसिबल इवेंट हो गया ना, तो इसकी इंग्लिश हम लिख देंगे, यहीं पे लिख देता हूँ, since this event is impossible, ठीक है ना। तो ये क्या है, एक इम्पॉसिबल इवेंट है, ठीक है। चलो यहीं पे लिख देता हूँ अच्छे से, एज बैग, इंग्लिश में आप ऐसे लिख के आओगे, contains only orange flavoured candies, ठीक है, बैग में सिर्फ ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडीज हैं, सो गेट, सॉरी ऑरेंज नहीं लेमन थी, सॉरी लेमन फ्लेवर्ड कैंडीज है, so getting an orange flavoured candy, मतलब ऑरेंज फ्लेवर की कैंडी फाइंड करना इज़ एन इम्पॉसिबल इवेंट। बात को समझे ना, क्योंकि बैग में सिर्फ लेमन फ्लेवर्ड कैंडीज़ हैं तो ऑरेंज फ्लेवर की कैंडी आना हमारे लिए क्या है, इम्पॉसिबल इवेंट है, ठीक है, इम्पॉसिबल इवेंट है। हैंस Probability क्या है, इक्वल टू ज़ीरो। जो Probability है वो क्या आएगी, ज़ीरो, समझे, ठीक है। तो इसकी Probability क्या आएगी हमारे पास, ज़ीरो आएगी। लेकिन सेकंड में पूछ लिया getting a lemon flavoured candy. अब बेटा बैग में सारी की सारी लेमन फ्लेवर्ड कैंडीज़ हैं, तो लेमन कैंडी तो बाहर आएगी ना, तो यानी कि ये तो श्योर हो गया ना कि यही काम होगा फिर, बात को समझे, ये श्योर इवेंट हो गया, तो इसकी Probability क्या आ गई, वन। बात को समझे, जैसे इसकी इंग्लिश लिखी है वैसे इसकी लिख देना कि since it is a sure event as bag contains only lemon flavoured candies, so probability of getting lemon flavoured candy will be one. Okay, आप चाहो तो इसको फॉर्मूला से भी कर सकते हो, मैं फॉर्मूला से भी कर देता हूँ, मैं फॉर्मूला से भी कर देता हूँ। ये देखो, ठीक है, अगर कई बच्चे होते हैं जिनको इंग्लिश लिखने में प्रॉब्लम आती है तो आप फॉर्मूला से कर कर सकते हो, बिल्कुल आसान होगा। ये देखो, Probability ऑफ क्या लिखेंगे, गेटिंग ऑरेंज कैंडी, फॉर्मूला ऐसे लिखेंगे हम, आपको इंट्रोडक्शन में बताया था। तो इसको हम क्या बोलेंगे, number of, number of orange candies upon total number of candies, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ कैंडीज। अब देखो, क्योंकि बैग में सारी क्या थी, लेमन फ्लेवर्ड कैंडीज थी, तो ऑरेंज वाली तो निकलेगी नहीं, तो ऑरेंज के कितने हो गए, ज़ीरो अपॉन टोटल। अब ज़ीरो अपॉन एनीथिंग आंसर क्या आता है बेटा, ज़ीरो। ओके, तो इसी तरह से probability of getting lemon candy, ठीक है, तो लेमन कैंडी में बेटा क्या आ जाएगा, number of lemon flavoured candies upon total candies. अब देखो बेटा, क्योंकि सारी कैंडीज लेमन फ्लेवर्ड ही थी तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम नहीं हो जाएगा, क्योंकि बेटा उसने टोटल यहाँ पे दिया नहीं ना हुआ, ठीक है, तो हम नीचे क्या वैल्यू पुट करेंगे, कुछ नहीं कर सकते क्योंकि टोटल उसने दिया नहीं हुआ। इस वजह से मैं कह रहा था कि इंग्लिश को प्रेफर करना, क्योंकि टोटल गिवन नहीं है। अच्छा, समझने के लिए मैं ये काम कर रहा हूँ, total number, number of lemon flavoured candies upon total number of candies, तो यानी कि लेमन और टोटल दोनों सेम ही हैं, तो ये दोनों कट गए, आंसर क्या आ जाएगा, वन, बात खत्म। ओके, चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। It is given that in a group of three students, तीन बच्चों का एक ग्रुप है, the probability of two students not having the same birthday is point double nine two. मतलब दो स्टूडेंट्स जिसका बर्थडे सेम डेट पे नहीं आएगा उसकी probability क्या है, पॉइंट डबल नाइन टू। तो what is the probability that two students have same birthday. अब बेटा ध्यान से देखो, हमें क्या गिवन है, हमें क्या गिवन है, probability of two students not having same birthday. Same birthday से यहाँ पे क्या मतलब है कि सेम दिन दोनों का बर्थडे, ठीक है। तो इसकी probability क्या है, पॉइंट डबल नाइन टू। हमें क्या फाइंड करनी है, probability that two students have same birthday, कि उनका सेम दिन बर्थडे। अब बेटा अगर हम बर्थडे की बात करें तो ध्यान से देखो कि दो ही पॉसिबिलिटी होंगी, या तो बर्थडे नहीं होगा या बर्थडे होगा, कोई तीसरी पॉसिबिलिटी तो है ही नहीं है। तो फिर हम, अगर मैं इस इवेंट को ई मान लूँ, ठीक है, तो ये मेरा इवेंट क्या हो गया, नोट ई हो गया ना। बात को समझ रहे हो, दो ही तो पॉसिबिलिटीज़ हैं। अगर मैं इस इवेंट को ई मान लूँ तो ये उसके अपोजिट नोट ई हो गया ना। तो हमने अभी देखा है कि probability ऑफ ई और probability ऑफ नॉट ई क्या होता है बेटा, वन होता है। इसको फाइंड करना है, ठीक है। तो ई की probability दे रखी है पॉइंट डबल नाइन टू और नॉट ई की probability हमें फाइंड करनी है। तो probability ऑफ नॉट ई क्या आ जाएगा, one minus point double nine two, ठीक है। अब इसको माइनस करो, one point double sorry double nine two, okay. तो ये बन गया टेन माइनस टू एट, यहाँ पे आ गया नाइन माइनस नाइन जीरो, यहाँ पे भी नाइन माइनस नाइन जीरो और यहाँ पे जीरो माइनस जीरो, तो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एट आ गया अपना आंसर। ओके, बिल्कुल इजी क्वेश्चन था ना। तो ऐसे M C Qs one one mark में बहुत आते हैं बेटा, बहुत का मतलब बहुत आते हैं। Okay, now the eighth one is, eighth question में क्या है, अभी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आने स्टार्ट होंगे। A bag contains three red balls, okay, five black balls, okay. एक बैग है जिसमें क्या है, यहाँ पे बनाते हैं हम, एक बैग है बेटा, ये आ रहा है आपका बैग, जिसमें क्या है, थ्री रेड बॉल्स है और फाइव क्या है, ब्लैक बॉल्स है। ओके, ये आपका एक बैग है। Okay, all balls is drawn at random, a ball is drawn at random from the bag, what is the probability that the drawn ball is red. उसने बोला probability बताओ कि हमने रेड बॉल बाहर निकाली है, तो probability ऑफ रेड बॉल क्या आ जाएगा, Number of red balls, बेटा ये फॉर्मूला ज़रूर लिख के आना, इसके मार्क्स होते हैं, मैं हर चैप्टर में यही बोलता हूँ, upon total number of balls, समझे। तो यहाँ पे लिख लेना पहले टोटल नंबर ऑफ बॉल्स, तो टोटल बॉल्स क्या आ जाएंगी, three plus five. Total bag में कितनी बॉल्स हैं बेटा, एट बॉल्स हैं। ओके, तो नंबर ऑफ रेड बॉल्स, यहाँ पे ऊपर क्या रखना होता है, जिसकी Probability चाहिए, नीचे टोटल ही आएगा, यही आपको इंट्रो में बताया था, नीचे टोटल ही आएगा, ऊपर उस चीज़ का नंबर चाहिए होता है, ऊपर उस चीज़ का नंबर चाहिए होता है जिसकी हमें Probability फाइंड करनी है। तो रेड बॉल्स कितनी हैं, थ्री हैं, टोटल कितनी है, एट है। चलो यही अपना आंसर आ गया। अगर कटिंग होती तो कटिंग कर देते, अदरवाइज़ यही आंसर है। ठीक है, देखो ninth one is same as eighth. A box contains five red marbles, eight white marbles and four green marbles. ठीक है जी, चलो यहाँ पे आ गया एक बॉक्स, ये हमने बॉक्स बना लिया। ठीक है, एक बॉक्स में कितने हैं, फाइव रेड मार्बल्स हैं, ये लीजिए फाइव रेड मार्बल्स हैं। एट वाइट मार्बल्स हैं, ये रहे, ये लीजिए एट वाइट मार्बल्स हैं। ओके, और कितने हैं, फोर ग्रीन मार्बल्स। कितने हैं बेटा, चार मार्बल्स जो हैं वो हैं ग्रीन। ओके, फिर से वही बात है, one marble is taken out of the box, what is the probability that the marble is red. ठीक है, अच्छा बेटा एक बात सुनो, पिछले का एक पार्ट रह गया, वो मैं पहले ये वीडियो ख़त्म कर दूँ, फिर हम नेक्स्ट पार्ट कर लेंगे पिछले क्वेश्चन का। ठीक है, इसमें देखो वो क्या कह रहा है, what is the probability that marble taken out is red. उसने क्या Probability बताओ कि वो रेड मार्बल है। तो रेड मार्बल की Probability क्या आएगी, फिर से वही बात है, नंबर ऑफ रेड मार्बल्स, बात को समझे, फॉर्मूला तो यही रहेगा ना, upon total number of marbles. Okay, ये फॉर्मूला ज़रूर लिख के आना, बार बार बोल रहा हूँ। नंबर ऑफ रेड मार्बल्स कितने हैं बेटा, फाइव, और यहाँ पे पहला स्टेप आपने यही लिखना होता है, टोटल नंबर ऑफ थिंग्स, जो भी यहाँ पे थिंग्स हैं, यहाँ पे थिंग्स क्या हैं, मार्बल्स, तो टोटल मार्बल्स क्या हैं, फाइव एट एंड फोर, तो फाइव प्लस एट प्लस फोर कितने हो गए, सेवनटीन, तो आपका आंसर आ गया फाइव अपॉन सेवनटीन। ओके, ठीक है, सेकंड इज वाइट। अब वाइट मार्बल की Probability बतानी है, तो क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ वाइट मार्बल्स, ठीक है, फॉर्मूला मस्ट है, बार बार बोलता हूँ, upon total number of marbles. इसी वजह से मैं भी हमेशा फॉर्मूला लिखता हूँ, कहीं आप ये ना समझो कि सर लिखते नहीं है तो ज़रूरी नहीं है। वाइट मार्बल्स कितने हैं बेटा, एट है, और टोटल कितने हैं, सेवनटीन है, तो एट अपॉन सेवनटीन आंसर। लास्ट में क्या बोला है, नोट ग्रीन, नोट ग्रीन यानी कि ग्रीन को छोड़ के सारे, नोट ग्रीन का मतलब ग्रीन को छोड़ के सारे, रेड और वाइट दोनों आ सकते हैं। ठीक है, तो probability of not green, ठीक है, तो इसको क्या लिखेंगे फिर, number of not green marbles, ठीक है ना, ऐसे मार्बल्स जो ग्रीन नहीं है उनका number upon total number of marbles. ठीक है, अब ऐसे मार्बल्स जो ग्रीन नहीं है वो कितने हैं बेटा, जो ग्रीन नहीं है वो फाइव है और एट है। ठीक है, ये भी ग्रीन नहीं है, ये भी ग्रीन नहीं है, तो फाइव और एट आएगा, तो क्या आ जाएगा बेटा, five plus eight upon total seventeen था, यानी थर्टीन अपॉन सेवनटीन। ये आपका आंसर आ गया। ओके, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, बिल्कुल इजी चैप्टर है। अच्छा, अब पिछले क्वेश्चन पे आते हैं। पिछले क्वेश्चन में हमने फर्स्ट पार्ट सोल्व करा था कि रेड की Probability क्या है, थ्री बाई एट आ गई थी। अब उसने पूछा Probability ऑफ नॉट रेड, तो यहाँ पे बेटा अगर मैं Probability ऑफ नॉट रेड की बात करूँ तो फिर उसका फॉर्मूला भी क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ नॉट रेड, क्या थे not red, balls, number of not red balls upon total number of balls. Okay, ठीक है ना, ये तो उसकी लैंग्वेज है कंफ्यूज करने के लिए। अब नॉट रेड को सीधा ब्लैक भी तो बोल सकता था वो, ठीक है। तो नॉट रेड कितनी है, फाइव है, और टोटल कितनी थी अपनी, एट, तो five by eight is our answer. ठीक है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, ये फॉर्मूला लगाना है, जो भी चीज़ आपको चाहिए उसके नंबर देखने हैं वो कितनी है अपॉन टोटल, बस ख़त्म। ठीक है ना। अब देखो last question of the video, a piggy bank contains hundred fifty paisa coins. Fifty paisa coins कितने हैं, ये देखो इसको लिख लो पहले, जो फिफ्टी पैसा कॉइन्स हैं वो कितने हैं बेटा, हंड्रेड है। ओके, फिफ्टी रुपीज़ वन कॉइन्स, लो जी जो रुपीज़ वन वाले कॉइन्स हैं वो कितने हैं बेटा, फिफ्टी हैं। ठीक है, ट्वेंटी रुपीज़ टू कॉइन्स, दो दो रुपये वाले कॉइन्स हैं, टू रुपीज़ वाले कॉइन्स हैं वो कितने हैं बेटा, twenty. And ten rupees five coins, ठीक है, और जो फाइव रुपीज़ वाले कॉइन्स हैं वो कितने हैं बेटा, that are ten in numbers. Okay, if it is equally likely that one of the coin will fall when the bank is turned upside down. उसने बोला कि ये पिगी बैंक है, इसके अंदर है, जब हम इसको उल्टा करेंगे ऐसे करके तो ये श्योर है कि कोई ना कोई कॉइन तो गिरेगा ही गिरेगा। ओके, तो what is the probability that it will be fifty paisa coin will not be five rupees coin. तो सबसे पहले तो बेटा टोटल देख लो, ठीक है, तो साइड पे पहले लिख लो क्या लिखना है, total number of coins. Total coins कितने हैं बेटा, हंड्रेड प्लस फिफ्टी प्लस ट्वेंटी और प्लस टेन। ठीक है, तो ये कितना आ गया, वन हंड्रेड एंड एट्टी। ठीक है, वन एटी टोटल आ गया। अब उसने क्या बोला है, will be a fifty paisa coin. ठीक है, तो क्या लिखेंगे हम, Probability ऑफ फिफ्टी पैसा कॉइन, तो क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ फिफ्टी पैसा कॉइन ठीक है, number of fifty paisa coins upon total number of coins. ठीक है, अब फिफ्टी पैसा कॉइन्स कितने हैं बेटा हमारे पास, हंड्रेड कॉइन्स थे। ओके, फिफ्टी पैसा कॉइन्स कितने, हंड्रेड अपॉन टोटल कितना, वन एट्टी, तो zero zero cancel, two five ज़ार टेन, टू नाइन ज़ार एटीन, तो probability will be five upon nine, simple. ठीक है, आगे क्या था, will not be five rupees coin, वो फाइव रुपीज़ कॉइन नहीं है, वो फाइव रुपीज़ कॉइन नहीं है, तो probability not rupees five coin. ठीक है, तो इसमें क्या आ जाएगा, number of not rupees five coins, ठीक है, upon total number of coins. बात को समझे। अब जो पाँच रुपये वाले कॉइन नहीं है वो कितने हैं बेटा, ये फाइव रुपीज़ वाले कॉइन है, मतलब ये भी आ जाएगा अपनी लिस्ट में, ये भी आ जाएगा और ये भी आ जाएगा। ठीक है ना, यही सारे हैं जो फाइव रुपीज़ वाले नहीं हैं। तो कितना हो गया, hundred plus fifty plus twenty, तो न्यूमिनेटर में आ जाएगा hundred plus fifty plus twenty upon total कितने थे बेटा, वन एट्टी। इनको प्लस करा तो वन सेवेंटी आ गया, upon one eighty, zero zero cancel, तो seventeen upon eighty is our answer. ठीक है बेटा, आप देखो जितने भी हम क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं सबका आंसर वन से छोटा आ रहा है, इसको डिवाइड करके देख लो चाहे। ठीक है, तो probability is always less than one. Okay students, तो ये थे आज के हमारे दस क्वेश्चंस। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टेन क्वेश्चंस के साथ। Till then good bye and take care.